भारतीय संस्कृति हमारा अभिमान है और हमारा पहनावा संस्कारों की पहचान। भले ही समय के साथ भारतीय महिलाओं का पारंपरिक पोशाक के प्रति रुझान कम हो रहा हो, आज पर्व हो या त्योहार या फिर मंदिरों में साड़ी का चलन लुप्त होने की कगार पर है। इसी को ध्यान में रखते हुए माहेश्वरी उत्पत्ति दिवस महेश नवमी के मौके पर साड़ी वॉकेथन कार्यक्रम आयोजित किया गया। अखिल भारतीय माहेश्वरी महिला संगठन के निर्देश पर देश भर में एक ही समय में एक साथ इस कार्यक्रम का आयोजन हुआ। इसके तहत माहेश्वरी महिला समिति की ओर से गुवाहाटी में साड़ी रैली भी निकाली गई। माहेश्वरी भवन से श्याम मंदिर छत्रीबाड़ी तक निकाली गई यात्रा का शुभारंभ डिप्टी मेयर स्मिता रॉय और राष्ट्रीय कार्य समिति सदस्य सरला काबरा ने किया। इस मौके पर असम माहेश्वरी सेवा ट्रस्ट के अध्यक्ष भगवान दास दम्मानी, माहेश्वरी सभा अध्यक्ष सीताराम बिहानी, उपाध्यक्ष धनराज झंवर, प्रसिद्ध gynaecologist doctor Kanchan Murarka, advocate Megha Kabra, Kalyan Ashram के अध्यक्ष संतोष मुंदड़ा, मारवाड़ी एकता मंच की कार्यवाहक अध्यक्ष शारदा केडिया भी मौजूद रहे।
अखिल भारतीय महेश्वरी महिला संगठन द्वारा आयोजित साड़ी वॉकथन कार्यक्रम आज हम गुवाहाटी में करने जा रहे हैं 8 जून को महेश नवमी के उपलक्ष्य में। महेश नवमी की हार्दिक बधाई सभी को। साड़ी का पहनावा आजकल लुप्त होता जा रहा है, सब पाश्चात्य की तरफ बढ़ रहे हैं और साड़ी को सब भूल ही जा रहे हैं और ये बहुत ही सुंदर पहनावा है जिसे हम सबको अपनाना चाहिए। इसी को बढ़ावा देने के लिए आज हम ये कार्यक्रम कर रहे हैं, साड़ी वॉकथन।
अखिल भारतवर्षीय माहेश्वरी महिला संगठन द्वारा आयोजित अष्टतीर्था और शासकीय समिति के माध्यम से आज हमारा पूरे भारतवर्ष में 8 जून को यह कार्यक्रम होने जा रहा है साड़ी का। साड़ी एक ऐसी है कि हम लोगों का पहनावा बिल्कुल बंद हो गया था, तो आज राष्ट्रीय से आदेश यही है कि सभी बहनें पीली साड़ी पहनकर एक कलर में लाल दुपट्टे से निकल के और एक टाइम पूरे भारतवर्ष में सब बहनें इसका ज्यादा से ज्यादा लुप्त हुई को हमें बचाना है। सभी बहनें त्योहार, बार, शादी विवाह फंक्शन में जरूर से साड़ियों का ध्यान रखें और साड़ियाँ पहने। हम पहनेंगे तो हमारी बहू बेटियां पहनेंगी और हम ही नहीं पहनेंगे तो हमारी बहू बेटियां कहाँ से बनेंगी। तो मेरा भी सादर सभी बहनों से अनुरोध है कि जरूर जरूर।